चार नवंबर को ग्यारे वैश जोडों का सामुहिक विवा सम्हारों आयुजित किया जाएगा अत्तिती वन में समाससेवीतों ने सामुहिक विवा सम्हारों का पोस्तर विमोचन किया और कारिकरम से जुड़ी जानकारिया दी हरिबोल सेवा समीथी एवं सद्भावना पार्क समीथी की ओर से 4 नवंबर को 11 वेश जोडों का सामुहिक विवा समारों आयुजित किया जा रहा है अत्तिवन में समीथी के सदस्यों ने कारिक्रम का पोस्टर विमूचन किया इस मौके पर हरिबोल सेवा समीथी के संसापिका ममता सिंगल ने बताया कि ये सामुहिक विवा 4 नवंबर को कमला नगर के टोरेंट पावर के सामने सद्भावना पार्क में आयुजित किया जाएगा जिसमें समाज के ग्यारे जोड़ों का विवावर के लिए लेकिन दूसरों के लिए जो काम करने की चेस्टा रखता है जिसमें समाज के ग्यारे जोड़ों का विवा किया जाएगा अध्यक्ष भोलानाथ अग्रवाल ने और राकेश अग्रवाल ने बताया कि सामुहिक विवा के लिए 6 जोड़े तै हो चुके हैं और रजिस्टेशन की अंतिम्तिती 20 सितंबर रखी गई है जिसमें समाज के लोग आकर अपना रजिस्टेशन करवा सकते हैं कमणा नगर निवासी अशोक मित्तल श्रीमती आशा मित्तल ने सेवा की एक अनूठी मिसाल कायम करते हुए कन्याधान का संकल प्लिया है वे ग्यारे निर्धन वैश बेटियों का कन्याधान करेंगे वे हर बेटी को जीवर FDR सहित लगवर एक लाक रुपे का घर ग्रहस्ती का सामान उपहार में देंगे सामोईक प्रिती भोज के साथ साथ विवा के विविन मांगलिक रस्मों का खर्च भी परिवार वहन करेगा समहारों में मित्तल दमपती को सम्मानित भी किया जाएगा इस अफसर पर मुक्र सर्रक्षक मुरारी प्रसाथ अग्रवाल ने कहा कि मित्तल दमपती की तरह अन्य संपन लोग भी आगे आए निधर बेटियों का घर बसाने में अपना सायोग करें सामोईक विवा समहारों में विवा करने के लिए एकशुक वैश्य युवक युप्तियों का रेजिस्ट्रेशन ममता सिंकल एकता बिल्डर संजेपले सदफावना पार्ट टोरंट पावर के सामने खुश्बू चैन, लोहिया नगर, बलकेश्वर आदी स्थानों पर किया जा रहा है इस सबसर पर अशोक मित्तल, श्रीमती आशा मित्तल, टीन अगरवाल, निखिल अगरवाल, प्रियंकार अगरवाल, हरेशंद, दीपक अगरवाल, मीना अगरवाल, रिशिय अगरवाल उपस्तित रहे इस सबस्तित रहे